नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, एड़ी के असहनीय दर्द को भगाएं चुटकियों में, बस आजमाएं ये आसान घरेलू उपाय। ये है आज का हमारा टॉपिक आप सभी के लिए। एड़ी का दर्द पैरों की बहुत आम समस्या है और हमारी रोजमर्रा की जिंदगी को बहुत प्रभावित कर जाता है। एड़ी का दर्द अक्सर एड़ी और एड़ी के पीछे ही महसूस होता है, किंतु कई बार यह पिंडलियों और पूरे तलवों में भी परेशानी पैदा कर देता है। एड़ी के दर्द के बारे में बहुत ही रोचक जानकारी आज हम आप सभी के लिए लेकर के आए हैं। यह दर्द अक्सर धीरे धीरे पैदा होता है और धीरे धीरे ही जाता भी है। खासतौर पर सुबह के समय उठने पर ज़्यादा महसूस होता है। महिलाएं इस दर्द से पुरुषों के मुकाबले ज़्यादा परेशान रहती हैं। इस दर्द के पैदा होने का मुख्य कारण सही जूते चप्पल का प्रयोग न करना होता है। महिलाओं में ऊंची हील की सैंडल पहनना इसका मुख्य कारण होता है। वहीं पुरुषों में ज़्यादा वजन एवं टाइट जूते पहनने से यह समस्या बढ़ती है। इन सब के अलावा भी बहुत से अलग अलग कारणों से यह समस्या होने लगती है। तो आइए आज हम सभी जानते हैं इस समस्या को ठीक करने के लिए कुछ एक सही प्रयोगों के बारे में। एड़ी के दर्द को दूर करने के घरेलू उपाय। बर्फ का प्रयोग। एड़ी में दर्द होने पर बर्फ का प्रयोग करना बहुत ही लाभकारी होता है। यह इसका सर्वोत्तम प्राकृतिक उपाय है। बर्फ का प्रयोग करने से एड़ी के तापमान में कमी आती है और दर्द का एहसास कम हो जाता है, सूजन भी उतर जाती है। इस तरह से ये प्रयोग करें। पॉलीथीन के एक पाउच में बर्फ के पाँच या सात टुकड़े डालकर उसका मुंह रबर बैंड से बंद कर दें और इस पैकेट को साफ कॉटन के कपड़े में लपेटकर दर्द वाले हिस्से पर 15 मिनट के लिए लगाएं। एक दिन में चार से पाँच बार यह प्रयोग दोहराया जा सकता है। इससे आपको लाभ नजर आने लगेगा। ध्यान रखें कि बर्फ को स्किन पर कहीं भी ज़्यादा देर तक सीधे सीधे नहीं लगाना चाहिए। ऐसा करने से त्वचा बर्फ की ठंडक से जल जाती है, जिसको फ्रोस्ट बाइट कहते हैं। एड़ी की मालिश। जी हाँ, मालिश करना दर्द से राहत के लिए एक सर्वोत्तम उपाय है। यह दर्द से तत्काल राहत देने का कार्य करता है। मालिश करने से मांसपेशियों को राहत मिलती है, दबाव कम होता है और अकड़न कम होकर खून का संचार सुचारू होता है। दर्द ज़्यादा होने पर दिन में कभी भी आप एड़ी पर मालिश कर सकते हैं। इसके अलावा व्यायाम के बाद और सोने से पहले नियमित मालिश करनी चाहिए। मालिश करने के लिए जैतून, नारियल, सरसों अथवा तिल के तेल का प्रयोग किया जा सकता है। मालिश कैसे करें, आइए जानते हैं। थोड़े से तेल को हल्का गुनगुना गर्म करके एड़ी पर लगाएं और दोनों हाथों के अंगूठों और अंगूठे के पास की दो उंगलियों से मालिश करें। उंगलियों से मालिश करें और अंगूठों से साइड में दबाव देने का कार्य करें। यह प्रक्रिया 10 मिनट तक आपको दोहरानी है। सेंधा नमक का प्रयोग। सेंधा नमक का यह प्रयोग एड़ी के दर्द में बहुत जल्दी लाभ दे सकता है। यह दर्द सूजन को ठीक करता है। इस प्रयोग में गर्म पानी की भाप राहत मिलने के स्तर को बढ़ा देती है। प्रयोग करने की विधि जान लीजिए। एक चौड़ी बाल्टी में चार से पाँच लीटर सहन होने लायक गर्म पानी डालें। ज़्यादा तेज गर्म ना हो पानी, ये ध्यान रखें, नहीं तो पैर जल जाएंगे। और इस पानी में चार से पाँच चम्मच सेंधा नमक भी डाल लें। अब पंद्रह से बीस मिनट के लिए अपने पैरों को इस पानी में डुबोकर बैठ जाएं। उसके बाद पैरों को पोंछकर एड़ियों पर कोई कोल्ड क्रीम लगा लें और पाँच मिनट तक मालिश करें। दर्द के ठीक होने तक रोज प्रयोग करें। ये हल्दी का प्रयोग। किसी भी तरह के दर्द के लिए प्राकृतिक उपचार की बात होगी तो उसमें हल्दी का जिक्र जरूर होगा, क्योंकि हल्दी में पाया जाने वाला करक्यूमिन नामक तत्व दर्द के लिए बहुत प्रभावी औषधि होता है। हल्दी का प्रयोग कैसे करना है, आइए जानते हैं। एक कप दूध में एक चम्मच हल्दी चूर्ण मिलाकर उसको बहुत हल्की आग पर हल्का सा गर्म करें, फिर उसमें एक चम्मच शहद मिलाकर पी लीजिए। यह ड्रिंक आप रोज दो से तीन बार पी सकते हैं, आपको लाभ नजर आने लगेगा। अदरक का प्रयोग करें। जी हाँ, यदि मांसपेशी के खिंचाव के कारण दर्द है तो अदरक का प्रयोग विशेष रूप से लाभकारी होगा। अदरक में दर्द निवारक गुण पाए जाते हैं, साथ ही यह शरीर में खून के प्रवाह को भी शुद्ध करता है। अदरक का प्रयोग कैसे करें, आइए जान लेते हैं। एक कप पानी में पाँच से सात ग्राम अदरक को पका लीजिए। इसके अलावा अपनी नियमित डाइट में भी अदरक का सेवन जरूर करें। सेब के सिरके की सिकाई। आधा कप पानी में चौथाई कप सेब का सिरका मिलाकर उसको हल्की आग पर गर्म करें। जब गर्म हो जाए तो साफ सूती कपड़े की चार तह बना करके उसको गर्म मिश्रण में भिगोएं और बाहर निकालकर हल्का निचोड़ दें और एड़ियों पर लपेट दें। आपको लाभ नजर आने लगेगा। हर दो से तीन मिनट के बाद पट्टी को बदलते रहें। पंद्रह से बीस मिनट तक यह प्रक्रिया दोहराएं। यह प्रयोग रोज एक या दो बार किया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, तो देखा आप सभी ने, अगर आप इस प्रयोग को अपनाते हैं या इन प्रयोगों को अपनाते हैं तो आपके दर्द से छुटकारा मिल जाएगी, एड़ियों का दर्द गायब हो जाएगा। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।